नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि स्विटगलिम M टैबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है स्विटगलिम M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और स्विटगलिम M टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Sweetglym M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। Sweetglym M एक brand name है, Sweetglym M टैबलेट के अंदर दो दवाओं का combination होता है, Sweetglym M टैबलेट के अंदर salt composition glymepiride और metformin होता है, जब किसी व्यक्ति का ब्लड शुगर लेविल किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो, तब डॉक्टर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली स्विटग्लिम M टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। स्विटग्लिम M टैबलेट का उप्योगर टाइप 2 डाइबिटीज में ब्लड शुगर के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है। नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है। खाना खाने के 2 घंटे बाद एक नोर्मल व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 140 से कम होता है। यदि किसी व्यक्ती का ब्लड शुगर लेविल 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती को डाइबिटीज की समस्या है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में स्विटिग्लिम एम टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में स्विटिग्लिम एम टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे दस्त होना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना, वजन का बढ़ना, भूप कम लगना, मुँ के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिरदर्ध होना आदी साइड इफेक्स स्विटिग्लिम एम टैबलेट की वज़ह से हो सक अब हम डिसकस करेंगे कि स्विटिगलिम M टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। लेकिन शरीर में ब्लड शुगर की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्तर डोज को बढ़ा कर स्विटिगलिम M टैबलेट को भी दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला दे सकते हैं। स्विटिगलिम M टैबलेट को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए। स्विटिगलिम M टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेविल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको स्विटिगलिम M टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की स्विटिगलिम M टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से मियंत्रन में करने के लिए आपको स्विटिगलिम M टैबलेट के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए। चिंता वत तनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए। Type 1 Diabetes होने पर, कोई सर्जरी होने पर, Diabetic Coma होने पर और Diabetic Ketosis होने पर Switiglim M Tablet को लेना recommended नहीं होता है। Blood Sugar बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको Switiglim M Tablet को लेने के बाद खाने को skip नहीं करना चाहिए। और आपको Switiglim M Tablet को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए। Pregnant महिलाओं में Blood Sugar के लेविल को नियंतरन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है। Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Switiglim M Tablet का सेवन करना recommended नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सबस्क्राइब कर लेना। और अगर आपका Switiglim M Tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।